महिला शक्ती का प्रदर्शन रिवा के सिल्पी बाजार के सामने तमिलनाड की राजलक्ष्मी ने ट्रक खिच कर सब को चौका दिया जी हाँ रविवार की दो पहर रिवा शहर के सबसे विस्तितब बाजार शिल्पी बाजार के सामने एक हैरत अंगेट प्रदर्शन तमिल लाडु की महिला राजलक्षमी के दौरा किया गया जब उन्होंने हचारों की भीड के सामने चप को खीचना प्रारंग कर दिया वह भी बगएर हाथ लगाए जैसा कि आप अपने टीवी स्क्रीन पर भी देख पा रहे हैं राजलक्षमी महद एक बिल्ड के सहारे चप को खीच रही है यह कारनामा उन्होंने रीवा की धर्ती पर महिला शशक्तिकरन की केंडर की योजनाओं से प्रेरित होकर उनके प्रचार प्रशार करने के उद्देश्चित किया रीवा दर्शन की टीम ने इस मौके पर मौझूद महिलाओं सहित राजलक्षमी से बात की सबका यही कहना था महिला ससक्तिकरन की बात करने वाले की हम साथ हैं आप भी सुनिये उन्होंने रीवा दर्शन से खास बातशीत करते हुए क्या कहा पर दर्शन की बात करने वाले के लिए जो पर दर्शन की नजन तो सब्सक्तिकरन की बात करने दिया है मैं कपसे करने वाले करको नजन की बात मात जागंसा एक विए जगया? कैसा लगा रीवा में आपको आपने इस ग। आ्दर्शन करवानुक क्या उन्दिशना? इस ग। इसकी ग। इसके माध्या में नहीं अन्या का प्रदर्शन आमने तर्वान के दूसरा आपने जो बोदी जी के मने पुष्ट करणत आपने काम किया है, आप गेंड की जो हमारी भारस्ता की ओजना है, उनको घरबुट पुचाने का, और यह बात कि अगर हमें अपने भारत को फिर से विशुकुरू बनाना है, उनको सर्वमान नित्रत या जहां दुनिया जो बात को घरबुट खान दूसरा जोड़ा जो हमें तिन आपने थे बात कि अगरभी उनको मार्ना गढ़ें, एससे सर्मान नित्रत आपने नरेंद्र रही भाई पोदी जी को इसे तेश को फिर से प्रखान मन करी हो, इसे परखान मत करी किया है, उनको बात है, उनको बात प्रविटा के अंदर शेक है। पुज़ा का संचाथ हुआ है। सभी महिलाएं अपने आपों इतना ताकत पर महिसूश करनी है। कि अंदर चछीपी कुले के इतना कॉतिवादी उको बाहर लाने के उत्राने के उने थ्यास किया है। ताकत हम सभी इस चुनाओं में तो हजाना की चुनाओं में सभी मिलाएं कि खाएगी। और रुख करनी है। तो अगरा की संचाथ है। हम इस समय मौजूद है रीवा के शिल्पी प्लाजा में। यहाँ पर अभी कुछ छड़ पहले ही कामिल नाडू से आई राज रच्पी जी ने प्रेक खीच कर महिला ससक्ति करन के अध्रूत लमूना प्रस्तुतिया। रीवा की सड़कों में इस तरह का प्रदर्शन पहली बार देखकर यहाँ की महिलाएं, यहाँ की युवग का भी रुमान्चीत थे। रीवा दर्शन स्विए मैं जावेदन साथ।